नमस्कार आप देख रहें क्लीनीक यूपी और मैं हूँ आपके साथ दैश्रारी वर्मा वक्तु चलाए उत्रप्रदेश से जुड़ी 10 पटाफट बड़ी ख़बरों का इससे पहले आप नियूसकू कि जिले से देख रहे हैं हमें कॉमेंट के माध्यम से जरूर बताने धार्मी के स्थलों से उतारे गए 11,000 लाउडी सीकर्ट यम योगी ने कहा आस्था का सम्मान मुकी मंत्री योगी अधितनाथ ने कहा है कि आस्था का पूरा सम्मान है इसमें सरकार्थ का कोई हस्तक शेप नहीं है लेकिन इसका सरवशनिक रूप से भोंडा प्रदर्शन कर दूसरों को परिशान किया जाए ये स्विकार्थ नहीं है मुकी मंत्री ने ये बाति बुद्वार को प्रदेश पर के फील्ड अधिकारियों को वीडियो कॉन्फरेंसिक से संभोधित करे के दोरान कही मुकी मंत्री ने अधिकारियों को इद वा अक्षे तृतिय के मोके पर जादा सतर्कता और समवेधन शीर्टा परत्ते की हदायग दे मुकी मंत्री ने कहा कि आम जण पर शाशन के नीतियों का लाब दिलाने में फील्ड में तैनात अधिकारियों की भूमी का एहव है हमने प्रदेश में आराजक्ता और दंगो की सिस्वती को समाप्त किया है सम्रदाइक्ता सौहार्द का बातावरण कायम किया है बीट तेउहारों पर चांतिवा सौहार्द का माहोल रहा है आने पाले तेउहारों पुले कर और अधिक से तरकताव वस समवेदन शीर्दा की जरूरत है मुख्यमंत्री ने कहा कि लोगतंत्र में समभात का बड़ा महत्व है दो दिवसी दौरी पर आज़ आएंगे इसके बाद शेहर के जेल, बाइपास, रोट के निर्वाण कारी का जयसा लेंगे वहां से निकल कर गोरकनाथ मंदिर में रातरी विश्राम के लिए पहुझेंगे शुकरवार के सुवाद उजंतर दर्शन के बाद सियम्योग अधितनाथ लखनों के लिए प्रस्थान करे लें हाला कि अभी उनका प्रोटोकॉल नहीं जारी हुआ है सियम्योग अधितनाथ के आगबन और एनेक्शार कारी क्रम की सूचन के बाद बुद्वार की देर रात तक्जिला प्रशाशन तैयारियों में जुटा है एटियम प्रशाशन कारेदाई संसा लोग निर्माण विभाग अब श्रम्द आयूंत अमितुमार मिश्रा एवं अन प्रशाशनी का दिकारियों ने सलजन्वा की मुरारी इंट्र पॉलेज में बने हैली पैड इस्ताल समेज निर्माण इस्तलकाल जायजा लिया है 64.8 रुपे की लागत से निर्मित हो रहा अटालावासी विध्याली का निर्माण कारी सितंबर 22 तक कोर्ण करना है अब तक 38 पीसिती निर्माण कारी कोर्ण ने पोच चुका है प्रदेश में कोरोना को एकर हरात नियंद्रण में योग्या दितनाथ मुक्यमंत्री योगी अजितनात ने कोरुना पर प्रधान मंत्री मोधी के नियंदरत हुने मुक्यमंत्री के वर्चूल बैटक में भाग लिया और NCR के जिलों में कोरुना के नियंदरत के लिए उठाए गई कदमों के बारे में जानकारी दी मुख्य मंत्री योगी ने कहा कि सदी के सबसे बड़ी महमारी के वीच दो वर्षों में प्रदान मंत्री जी के मार्ग दर्शन में नकेवल महमारी के प्रिसाद पर नियंतर बनाने में सफलता प्रास हुई है बलकि रिकवरी के इसतर को भी बहतर रखा गया है प्रदान मंत्री जी के ट्रैक ट्रैस टू ट्रीट और टीका करण की नीथी के सफल क्रिया रिवर्वे से उत्र प्रदेश में कोविट महमारी पर प्रभावी नियंतर बना हुआ है सियम योगी प्रिदान मंत्री आपको पताते हैं सियम योगी ने प्रिदान मंत्री मोधी को उत्रप्रदेश में कोरोना के स्थिति उपचार के लिए मेडिकल सुविदाओ और मविश्य के चुनाथियों के मतिरचर राज की तयारियों के रिशह में अबगत कराया उन्होंने काल कि कोरोना को देखते हुए प्रदेश में परियाग्तों मेटिकल सुद्धा उपलब्थ है, प्रदेश में पांग सुवाट ऑक्सीजन प्लांट प्रिया निवित है, 42,000 सहरीक ऑक्सीजन कंसंप्रेटर लोगों के लिए उपलब्थ है कोरोना रिटर्न से अमरुहा में एक की मौत, उत्रब्रदेश में कोरोना के केस लगातार बढ़ते ज़ार हैं, बुद्धवार को प्रदेश में 261 केस मिले हैं, सबसे जाता गौतम बुद नगर में 110 और गाजवाद में 75 बामले सामया हैं इसके लावा लखनो और आगरा जिले में 18-18 केस मिले हैं, प्रियागरान वारारसी में 4-4 कुरोना से बेड़त मरीश मिले हैं, तो मेराट जांसे और बारावंकी तीन-3 लोगों में कुरोना की बुस्टिक हुई है अकेले इन दोनों जिलों में 185 केस रिपोर्ट आएं, प्रदेश में अब एक्टिव केस की बढ़कर 1384 हो गएं, हाला के इस दोनान 189 लोगों की रिकवरी भी हुई है यूबी में कानूर में वस्तापर्स यम योगी अधितनाथ ते की समिक्षब एठक, बोले लाउड स्पीकर की डियमों का मोपालल मोगी मंतरी योगी अधितनाथ मुदुवार को कहा कि विगत पांच वर्षों में हमने अनेक चुनाथियों का सामना किया है हमें एक बीमारू प्रदेश मिला था इस्तिती बिगरती हुई थी, आराजटा थी, दंगों के सिंस्क्रिती थी और ऐसे में टीम उत्रप्रदेश ने लगातार प्रयास कर एक नई कारे सिंस्क्रिती तयार किया और हमने साबित किया कि उत्रप्रदेश दंगा मुक्त हो सकता है जोगी ने कहा कि यही साबित हो गया है कि उत्रप्रदेश सम्रुदाइक सौहार्द का उधारण बन सकता है और ये बड़ी उपलब्दी है मुक्यमत्री ने बुदुवार को वीडियो कॉन्फरेंस के माधियम से मंडल जन्पत तैसीर एवं ब्लॉक इस्तर के दिकारियों के साथ विकास कारियों कानुम रवस्था और अट विश्यों के सम्बत में समिक्षा बैठकी एस दोराई सियम ने कहा के महा प्रते प्रतं वधृतिय शनिवार को थाना दिवास से एवं ब्लॉक दिवस का आउज़न किया चाए सीम योग्यादितनात का सब्दनेश दलालों को सरकारी कारियालों से दूर रखे हर दफ्तर में मूवमें के डजिस्टर जरूरी मोगी मंतरी योगया दितनात ने दो टुक लेंजे में प्रशाशनिक और पुरेस अधिकारियों को डरालों को सरकारी कारियालों से दूप रखने की हिदायत दी है उन्होंने बाद कि सरकारी कारियों वही करेगा जिसे बाद काम आवर्गित है ऐसे चिकायते मिल रही है कि कुछ सरकारी करामे के बहरी लोगों को और अधिकरत रूप से यह अधिकार दे रहे हैं। ऐसे हर घटा संगे अपरादी मान जाएगी। प्रदेश के समद्र विकास और राज की छवी बदलने में फिल्ड में तैनाध अधिकारियों की मेंत्पूर गोंबिका रही है। उन्होंने दावा किया है कि गर्मी बढ़ती जा रहे हैं। लेकिन राज्यू सरकार विजली की परियापता व्यवस्थार नहीं कर पा रहे है। उन्होंने कहा कि BJB के दूसरे कारेकाल में बिजली मंत्री बदल गए लेकिन दुर्दशार तरही बदली। यादव ने कहा कि सरकारी बयारों में ग्रामिर चेत्रों में 18-20 गंटे बिजली आपूर्ती का दावा किया जा रहा है। जबकि महज चार गंटे ही बिजली मिल रही है। का इस्थानों पर तो पूरी रात ब्लैक आउट रहता है। समाजवादी पार्टी द्वारा जारी बयार में ग्यादव ने कहा कि बिजली का टौती से बुनकरों का धंदा बुरी तरह प्रभावित हो रहा है। उन्होंने दावा किया कि संथ कभी नगर में बिजली नहीं मिलने से बिजली चले तरह हत घर के ठप हो जा रहे हैं। आपको बता दे कि इनसे बुनकर आर्थिक संकट से जूच रहे हैं। वे आदे अधूरे तयार कपडों को लेकर परिशान हैं। विजली संकट के चलते में पारी गती बिध्या भी पूरी तरह से प्रभावित हो रही है। सिर्फ एक मुकद्ने पर भी लग सकते हैं। यूबी गैंडिस्टर एक्ट एक्ट एजसी ने इलामाद एजसी की फैसले पर लगाई मोहर। सुप्रिम कोट में यूबी गैंडिस्टर कानूर पर बड़ा फैसला सुनाया है। और यह साफ कर दिया है कि एक मामला होने पर भी गैंगिस्टर एक्टिकेट हैट पुलिस कारिवाही की जा सकती है। तो भी गैंगिस्टर कारून के तहट उसरी खिलाब कारिवाही हो सकती है। यूपी में गर्मी तोड रही रिकॉर्ड बौसम विवाग ने चुता एक दो दिन बाद थोड़ी रहा की उमीद। जासी में दिन का अधिक्तम तापमान 45.5 डिग्री सेल्सियस दर्च किया गया है। जासी में पड़ी गर्मी ने राजुस्तान के शेहरों को भी पीछे छोड़ दिया है। राजानि लखनम में गुदुवार भुधिर का तैटन तापमान 43 डिग्री कानपूर का 44.9 डिग्री फारड़सी का 44.4 डिग्री प्युराग राज का 45 डिग्री सुल्तानपूर का 44 डिग्री और उरैका 44 डिग्री सेल्सियस दर्च किया गया। इस तरह जहां से यूपी का सबसे गर्व इस्थान रहा। इस तरह जहां से गर्व इस्थान रहा। इस तरह जहां से गर्व इस्थान रहा। इस तरह जहां से गर्व इस्थान रहा। को सब्सक्राइब करके बल आगट को प्रेस करना बिलकुल न भूले। इस तरह जहां से गर्व इस्थान रहां से गर्व इस्थान रहां